हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम देखेंगे कैसे हम खुद का एक एपीआई मिडलवेयर क्रिएट करके अपने जो एपीआई कॉल्स हैं उनको थोड़ा सा ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं और एफिशिएंटली एपीआई कॉल्स कर सकते हैं, जिससे कि हमारा जो कंपोनेंट है, जो हमारा रिएक्ट का कंपोनेंट है, वो काफ़ी क्लीन दिखेगा और हमें डेटा फेचिंग में भी काफ़ी आसानी होगी। तो चलो अपने स्क्रीन पे आते हैं। यहाँ पर मैंने header dot J S file open करके रखी है क्योंकि यहीं पर हम अपने सारे एपीआई कॉल्स कर रहे हैं। और अगर हम देखें तो फेच कॉल बार बार हम यहाँ पे रिपीट कर रहे हैं। इसको हम थोड़ा ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं custom API middleware create करके। तो यहाँ पे हम स्टोर के अंदर आते हैं। मिडलवेयर फोल्डर के अंदर एक हमने लॉगर नाम से मिडलवेयर क्रिएट किया था, हालांकि इसको हमने बाद में रिमूव कर दिया था, अभी कोई मिडलवेयर यहाँ पे अप्लाइड नहीं है। तो एक हम दूसरा मिडलवेयर क्रिएट करते हैं और इसको हम अपने इस Redux स्टोर में अप्लाई करेंगे। तो इसका नाम दे देते हैं एपीआई मिडलवेयर या A P I dot J S, ऐसे ही बस पूरा नाम। आप चाहे तो एपीआई मिडलवेयर भी नाम दे सकते हैं, चाहे तो सिंपल एपीआई नाम दे सकते हैं। ये हो गया। और एक मिडलवेयर कैसे क्रिएट करते हैं? मिडलवेयर होता है एक करीड वर्जन ऑफ फंक्शन, है ना। तो यहाँ पे अगर हम आके देखें लॉगर जेएस में तो कुछ इस तरह से एक मिडलवेयर दिखता है, इसी को हम कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। ये हो गया। अब यहाँ पे हम कॉन्सोल लॉग नहीं करेंगे, यहाँ पे चलो एक बार कॉन्सोल लॉग ही होने देते हैं और इसका नाम हम लॉगर नहीं रखेंगे, इसका हम नाम रख देते हैं एपीआई, एपीआई मिडलवेयर चलो दे देते हैं, मिडलवेयर ये नाम दे दिया, एपीआई मिडलवेयर इसका नाम दे दिया। अब हम इसको अपने यहाँ पे इंडेक्स में अप्लाई कर देंगे। इंडेक्स यानी कि जहाँ पे स्टोर क्रिएट कर रहे हैं यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे। और ये लॉगर वाला अप्लाई नहीं करते हैं, लॉगर को हटा के हम एपीआई मिडलवेयर यहाँ पे अप्लाई करते हैं। लॉगर को मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। तो ये अप्लाई किया अभी हमने। अभी अगर हम देखें तो ये लॉग का ही काम कर रहा है। ये देखो, ये हमने फेच प्रोडक्ट्स ये सब किया है, ये लॉग ही कर रहा है क्योंकि हमने यहाँ पे लॉग पे ही प्रिंट करवाया है बस। तो हम एक काम कर सकते हैं, यहाँ पे एक नया टाइप का एक्शन डिस्पैच करवा सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे हेडर वाली फाइल कहाँ गई, ये है ना। तो हम ये फेच प्रोडक्ट जो है ये डायरेक्टली नहीं फेच करेंगे, हम क्या करेंगे, हम यहाँ से एक, यहाँ पे एक, मैं अभी एक काम करता हूँ, यहाँ पे जितने भी फेच कॉल्स हैं इन सबको कमेंट आउट कर देता हूँ। ये क्लीन कर दिया, अभी हमारा एप्लीकेशन एकदम से क्लीन हो गया है। हम एक नए टाइप का एक्शन डिस्पैच करते हैं। यहाँ पे मैं डिस्पैच करता हूँ एक नया एक्शन। एक्शन क्या होता है, एक ऑब्जेक्ट ही होता है। इसका मैं टाइप दे देता हूँ A P I slash make call, ऐसा कुछ नाम दे देते हैं।
ये हो गया और बस इतना ही दे देते हैं, या फिर यहाँ पे एक और हम पेलोड भी दे सकते हैं, पेलोड। और पेलोड के अंदर अभी मैं एम्प्टी ऑब्जेक्ट ही रखता हूँ। इतना अगर हम चेक करें यहाँ पे एपीआई के अंदर अगर हम आके देखें तो ये देखो जो यहाँ पे कॉल हो रहा है, ये एक्शन जो है, ये एक्शन क्या है, एक्शन का type API slash make call है और पेलोड अभी एम्प्टी ऑब्जेक्ट है, ये हम देख सकते हैं। तो हम कुछ काम करवा सकते हैं यहाँ पे। यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, ये कॉन्सोल लॉग की बजाय हम क्या कर सकते हैं, ये नेक्स्ट भी अभी के लिए हटा देते हैं, हमें चेक कर लेते हैं। If action dot type, action dot type is equal to API slash make call अगर है तो क्या करना है, तो कुछ और करना है, एल्स नेक्स्ट जैसे एक्शन के साथ कॉल हो रहा था उस तरह से कॉल कर देना है। तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, अगर ये वाला है तो हम देखेंगे पेलोड, पेलोड के अंदर हम कई सारी चीज़ें पास करेंगे। जैसे कि क्या पास करेंगे यहाँ पे, पेलोड के अंदर हम पास करेंगे यूआरएल, कौन से यूआरएल पे कॉल करना है। तो ये पूरा यूआरएल हम डाल सकते हैं अगर चाहें तो, ये हम पूरा यूआरएल डाल सकते हैं, लेकिन हम पूरा यूआरएल नहीं डालेंगे, हम केवल बेस यूआरएल डालेंगे। यहाँ पे बेस यूआरएल, हम बेस यूआरएल यहाँ पे नहीं डालेंगे, हम केवल लास्ट वाला यूआरएल डालेंगे, बाकी पूरा का पूरा बेस यूआरएल हम यहाँ पे स्टोर कर सकते हैं। इधर ही const base URL equal to ये बेस यूआरएल हमने यहाँ पे स्टोर कर दिया है और यूआरएल हमें वहाँ से मिल जाएगा। तो एक काम करते हैं, हम यहाँ पे, हम यहाँ पे यूआरएल यहाँ पे एक्सट्रैक्ट करते हैं पेलोड से, URL equal to action dot payload, payload action dot payload जो है उसके अंदर से हमें यूआरएल मिल जाएगा। अभी मैं केवल कंसोल लॉग यूआरएल कर देता हूँ, तो ये देखो स्लैश प्रोडक्ट्स हमें मिल रहा है, क्योंकि वो वाला एक्शन हमने डिस्पैच किया है तो यहाँ पे यूआरएल हमें आके मिल रहा है। अब हम यहाँ पे फेच कॉल कर सकते हैं, जैसे कॉल हमने यहाँ पे किया है ना, ऐसे ही कॉल हम इधर कर सकते हैं, ये एक कॉल कर सकते हैं। और मैं इसको कमेंट आउट कर देता हूँ और इधर जो यूआरएल है यहाँ पे यूआरएल में हम टेम्पलेट, टेम्पलेट लिटरल का यूज़ करेंगे और इधर से हम स्लैश नहीं केवल प्रोडक्ट्स पास करेंगे यूआरएल में। और हम क्या करेंगे, इधर इतना हो जाएगा बेस यूआरएल, ये हो गया और इतना हो जाएगा यूआरएल, ये ये इतना हो गया। अब हमें ये रिस्पॉन्स मिलेगा और फिर ये डेटा मिलेगा। फिर उसके बाद यहाँ पे हम अपडेट ऑल प्रोडक्ट्स नहीं करेंगे, यहाँ पे हम एक जनरल एक टाइप ले लेंगे, कौन सा टाइप हमें डिस्पैच करना है उसका नाम हम दे देंगे ऑन सक्सेस, कि जब सक्सेस हो तो कौन सा टाइप हमें डिस्पैच करवाना है। तो ऑन सक्सेस पे हमें update all products dot type, अगर हम चाहें तो अपडेट ऑल प्रोडक्ट्स ऐसे कर सकते हैं, ये हमने कर दिया। ऑन सक्सेस पे अपडेट ऑल प्रोडक्ट्स इसको कॉल करना है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, यहाँ से ऑन सक्सेस, ऑन सक्सेस ये वाला जो टाइप है, ये एक्शन क्रिएटर है पूरा का पूरा, इसको हम कॉल कर देंगे इस तरह से। ये ले लिया और इस पर हम डेटा पास कर देंगे क्योंकि डेटा ही तो पेलोड होगा, है ना। ये कर दिया। अभी अगर हम रिफ्रेश करें तो ये कोई एरर आ रही है, डिस्पैच इज़ नॉट डिफाइंड. तो डिस्पैच हमें यहाँ कहाँ से मिलेगा, ये जो स्टोर है इसके ऊपर होता है डिस्पैच। अगर हम एक बार कॉल करके देखें, कंसोल लॉग करके, तो स्टोर के ऊपर डिस्पैच और गेट स्टेट दोनों होता है। तो यहाँ से हमें ये मिल जाएगा, स्टोर के ऊपर से हमें डिस्पैच ये मिल जाएगा। तो अभी ये डिस्पैच वाली एरर चली जाएगी। अब देखते हैं क्या एरर है, store is not defined. Store कहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, ये इसको हटा देते हैं। तो ये देखो ये चल गया। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा होगा आपको, हो सकता है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। ये हमारा का पूरा का पूरा जो वो था, वहाँ से हमने ये मिडलवेयर था, वहाँ से हमने स्टोर की जगह पे हमने डिस्पैच मेथड ले लिया, सीधा डिस्ट्रक्चर कर लिया ऊपर ही। ये हमने बेस एपीआई बेस यूआरएल इसको यहाँ पे एक एक उसमें स्टोर कर दिया है बेसिकली कांस्टेंट में। ज़्यादातर जो एक्चुअल एप्लीकेशन होती है वो इन्वायरमेंट फाइल से आता है बेस यूआरएल। अभी के लिए हमने यहाँ पे स्टोर कर दिया। और फिर हमने ये चेक किया है कि अगर एक्शन डॉट टाइप जो है वो A P I slash make call है, अगर ये वाला एक्शन टाइप है तो हमें क्या करना है, पेलोड में हमें दो चीज़ मिलेगा, ऑन सक्सेस और एक यूआरएल मिलेगा हमें। तो उस यूआरएल पे बेस यूआरएल को कंबाइन करके एक एपीआई कॉल कर देना है। फिर रिस्पॉन्स के बाद जो डेटा मिलेगा उसके साथ ऑन सक्सेस को कॉल कर देना है। ये ऑन सक्सेस मतलब एक्शन डिस्पैच कर देना है। ये ये कर दिया। लेकिन ज़्यादातर आप देखेंगे कि यहाँ पे ऑन सक्सेस जो है ये पूरा का पूरा एज ए फंक्शन नहीं पास किया जाता है, on success dot type pass किया जाता है, क्योंकि ये जो हमारा जो पेलोड है बेसिकली ये सीरियल सीरियलाइजेबल होना चाहिए। ये जो पेलोड है ये हमें देखो अभी अभी अगर ऐसा रखते हैं हम तो यहाँ पे अगर हम Redux स्टोर में आए तो ये अभी हमें ये एक्शन डिस्पैच जो हो रहा है, बेसिकली ये एक्शन डिस्पैच हुआ और एपीआई कॉल भी हो गया, देखो अपडेट ऑल प्रोडक्ट्स हो गया, ठीक है, और ये अपडेट भी हो गया। यहाँ पे अगर हम आके देखें तो ये अपडेट ऑल प्रोडक्ट्स इस यहाँ से जो हमने पास किया था, इसी के कारण यहाँ पे डिस्पैच होके जब भी ये सक्सेस हुआ तो ये कॉल हो गया, यहाँ पे डेटा भी पास हो गया और अपडेट हो गया। लेकिन हमें ये वाला एक्शन नहीं, ये वाला एक्शन नहीं दिख रहा जो हमने ये वाला एक्शन डिस्पैच किया था। हमने ये A P I slash make call ये वाला एक्शन हमें यहाँ पे नहीं दिख रहा है। तो इसको अगर हमें देखना है तो हमें क्या करना होगा, यहाँ पे इफ़ में एक काम करना होगा, यहाँ पे नेक्स्ट कॉल करना होगा और उसमें एक्शन डाल, यहाँ पे एक्शन डालना होगा इस तरह से। तो अगर हम ये डाल देंगे तो A P I slash make call ये दिख जाएगा और जब भी डेटा आएगा हमें तो ये डेटा भी दिख जाएगा। अभी यहाँ पे अगर हम पेलोड देखें ये वाले का, तो ये देखो पेलोड, ये हमें केवल यूआरएल दिख रहा है, हमें वो वाला पेलोड नहीं दिख रहा है। हमने पेलोड में एक फंक्शन भी पास किया है, तो हमें यहाँ पे आ, क्या बोलते हैं डेव टूल्स में वो वाला फंक्शन नहीं दिख रहा है। तो क्योंकि वो एक फंक्शन है इसीलिए यहाँ पे डेव टूल्स में नहीं दिख रहा है। डेव टूल्स में केवल आ, जो जेसॉन वैल्यूज़ होती हैं, जो सीरियलाइजेबल वैल्यू होती हैं, जैसे कि नंबर्स हो गया, एरेज हो गए, बुलियन हो गया, स्ट्रिंग हो गया, वही सारी चीज़ें दिखती हैं। फंक्शन यहाँ पे नहीं दिखेगा क्योंकि फंक्शन को हम जेसॉन में नहीं पास कर सकते हैं, यहाँ पे केवल जेसॉन दिखता है। तो उसी कारण से यहाँ पे हम पूरा का पूरा फंक्शन नहीं पास करते हैं। इधर हम कहाँ गया हेडर, यहाँ पे हम उसका केवल टाइप पास करते हैं, डॉट टाइप। अभी अगर हम यहाँ पे देखेंगे, अगर हम रिफ्रेश करें तो ये अभी तो एरर दे रहा है, लेकिन यहाँ पे पेलोड में अगर हम देखें तो टाइप पूरा एकदम क्लियरली यहाँ पे दिखा रहा है, मतलब ऑन सक्सेस की जो वैल्यू है वो आ रही है, अभी तक नहीं आ रही थी। तो ये हमें पूरा टाइप इस तरह से मिल जाएगा एक स्ट्रिंग के फॉर्मेट में। तो जो ऑन सक्सेस है ये पूरा का पूरा एक स्ट्रिंग होगा। अब अगर हमें इसको डिस्पैच करना है तो हम ऑन सक्सेस को कॉल नहीं कर सकते हैं, हमें क्या करना होगा, एक ऑब्जेक्ट बनाना होगा, उसमें टाइप देना होगा ऑन सक्सेस ये, और पेलोड देना होगा डेटा। तो इस तरह से हमें कॉल करना होगा, तो अभी सही चलेगा। यहाँ पे अगर हम देखें तो ये सही चल रहा है, ये एकदम सही चल रहा है। लेकिन यहाँ पे अगर आप एक चीज़ नोटिस करें तो यहाँ पे लोडिंग वाला स्टेट नहीं दिख रहा है। तो लोडिंग वाला स्टेट दिखाने के लिए हमें यहाँ पे वो वाला भी पास करना पड़ेगा टाइप, ये फेच प्रोडक्ट्स ये वाला। अब आ, ये ऑन स्टार्ट, एक ऑन स्टार्ट नाम से एक की पास कर देंगे यहाँ पे ऑन स्टार्ट, और उसमें फेच प्रोडक्ट्स डॉट टाइप कर देंगे, ये ये कर दिया। अब यहाँ पे हमें ऑन स्टार्ट भी मिल जाएगा, एक ऑन स्टार्ट नाम से एक स्टेट मैंने दे दिया इसका नाम स्टार्ट, एक सेकेंड, ये ऑन स्टार्ट टाइप मिल जाएगा। तो इसको हम फेच करने से पहले डिस्पैच कर सकते हैं। यहाँ पे कर सकते हैं नहीं, करना है हमें, डिस्पैच करना है। डिस्पैच एक टाइप, मतलब एक एक्शन जिसका टाइप हो ऑन स्टार्ट ये, और यहाँ पे पेलोड देने की कोई ज़रूरत नहीं, इसको पेलोड की कोई आवश्यकता नहीं है, तो इसको हम ऐसे ही आ, कर सकते हैं। अभी देखो ये लोडिंग भी सही से आ रहा है। अभी एरर अगर आ जाएगा तो आ, कुछ नहीं होगा, यहाँ पे गड़बड़ हो जाएगा। एरर कैसे आ सकता है, अगर हम हेडर पे यहाँ पे प्रोडक्ट्स का यूआरएल मान लो मिस कर दिया, कुछ गड़बड़ कर दिया, तो एरर आ गया। अब एरर आने पे ये देखो ये एरर यहाँ पे एक्चुअल में दिख रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पे एपीआई के अंदर ही ये एरर स्टेट के अंदर हमने ये किया है, एक फेच प्रोडक्ट्स एरर इसको कॉल किया है। इसको अभी मैं कमेंट कर देता हूँ और ये यहाँ पे डिफाइन नहीं, इसीलिए एरर आ रहा है, नहीं तो वैसे क्या होता, ये एरर आ चुका है अभी कंसोल में अगर हम देखें तो ये नॉट फाउंड का एरर आ गया, अभी भी ये लोडिंग है। तो एरर को हमने यहाँ पे हैंडल नहीं किया है, एरर को हमें यहाँ पे पास करना होगा ऑन एरर। ऑन एरर क्या करना है, fetch cart items error dot type, केवल यहाँ से टाइप हमें पास कर देना है। तो ऑन एरर भी हमें यहाँ पे मिल जाएगा एपीआई के अंदर, on start, on success, on error. तो हमें यहाँ पे ऑन एरर का यहाँ पे कॉल कर लेना है, मतलब कुछ इस तरह से टाइप देख के ऑन एरर ये कर देना है, इसको डिस्पैच कर देना है। अभी अगर हम देखेंगे तो एक second, dispatch type on error, यहाँ पे अगर एक बार यहाँ पे देखें तो redux स्टोर के अंदर फेच कार्ट आइटम्स एरर, ठीक है, स्टेट, स्टेट में क्या डिफरेंस आया, ठीक है, समथिंग वेंट रॉन्ग, ये भी चेंज हुआ, लेकिन दिख क्यों नहीं रहा हमारे यूआई पे। ठीक है, यूआई पे एक बार हम चेक कर लेते हैं क्यों नहीं दिख रहा है। हमने यहाँ पे एरर, एक मिनट, हमने होम, हमारा होम कंपोनेंट कहाँ है, ये होम कंपोनेंट है, यहाँ पे हम एरर सेलेक्ट कर रहे हैं, देख लेते हैं एरर के अंदर क्या है। कंसोल में एरर के अंदर एम्प्टी ऑब्जेक्ट ही आ रहा है, ठीक है, ये एम्प्टी ऑब्जेक्ट क्यों है, एक बार हम यहाँ पे स्लाइस में देख लेते हैं, प्रोडक्ट स्लाइस में, प्रोडक्ट स्लाइस कहाँ गया, ये ये एरर है और एक्शन डिस्पैच करेंगे फेच प्रोडक्ट एरर। कौन सा हम एरर डिस्पैच यहाँ पे कर रहे हैं, एक सेकेंड, ये कार्ट वाला एरर हम डिस्पैच कर रहे हैं इसीलिए ये दिक्कत दे रहा है। हमें प्रोडक्ट वाला एरर डिस्पैच करना है। एक मिनट, कार्ट वाला एरर हम डिस्पैच कर रहे थे, ये सही है, अभी काम कर रहा है। ये गलती से गलती हो गई थी, मैं ये हटा देता हूँ, ये जो कंसोल लॉग है अभी सही चल रहा है। ये देखो हमने एरर वाला सिनेरियो भी हैंडल कर लिया, यहाँ पे समथिंग वेंट रॉन्ग लिख के आ रहा है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से इसका यूआरएल फिक्स कर देंगे ताकि एरर ना आए, ये ठीक है। अब देखो इतना करने से क्या हुआ कि हम ये पूरा फेच का लॉजिक जो हमने यहाँ पे लिखा है इतना, ये हम फेच का लॉजिक इसी डिस्पैच के अंदर हम कर सकते हैं। देखो कैसे, एपीआई कॉल करेंगे एक दूसरा, और यहाँ पे हमें जो दूसरा यूआरएल है वो कार्ट स्लैश फाइव इस यूआरएल को कॉल करना है और फेच कार्ट आइटम्स ये कर देना है डॉट टाइप, और ये एरर के लिए इसको कर देना है फेच कार्ट आइटम्स एरर और load cart items. Update all product को चेंज करके लोड ऑल प्रोडक्ट्स कर देना है, बस इतना कर देंगे। एक बार रिफ्रेश कर देते हैं तो ये ये वाला सब कुछ सही है। और ये देखो मैं अपडेट कर रहा हूँ, ये भी सही चल रहा है। और ये देखो यहाँ पे भी प्रोडक्ट्स एकदम सही से आ रहे हैं, ऐड हो रहे हैं, रिमूव हो रहे हैं, सब बढ़िया है, सब एकदम सही से चल रहा है। देखो ये रिफ्रेश किया, ये भी एपीआई कॉल होके आ रहा है, सही है। अब हमें ये फेच कॉल यहाँ पे करने की ज़रूरत नहीं है, हमने बस केवल एक एक्शन डिस्पैच कर दिया। एक कौन सा action, API call, make API call. और पेलोड के अंदर हमने सारे डिटेल्स पास कर दिए कि किस यूआरएल पे एपीआई कॉल करना है, एपीआई कॉल स्टार्ट होने पे किस एक्शन को डिस्पैच करना है, ऑन स्टार्ट हमने यहाँ पे डिफाइन कर दिया। सक्सेस होने पे कैसे अपडेट करना है, ये ये वाला टाइप हमने डिफाइन कर दिया। और अगर एरर आएगी तो कैसे उसको हैंडल करना है, ये चारों चीज़ें बता दी हमने। अब हमारी एपीआई कॉल ऑटोमेटिक यहाँ से हो जाएगी। हम कितनी भी एपीआई कॉल्स ऐसे ही कर सकते हैं। और अगर हम चाहें तो इस चीज़ को थोड़ा सा और छोटा कर सकते हैं एक एपीआई एक्शन क्रिएटर क्रिएट करके। ये एपीआई एक्शन क्रिएटर क्या होता है, normal action creator, normal function में क्रिएट कर सकते हैं। इसी एपीआई फाइल में यहाँ पे, यहीं पे हम एक आ, वो फंक्शन क्रिएट कर सकते हैं। हम एक एक्सपोर्ट, हम उसका नाम दे सकते हैं फेच डेटा, फेच डेटा, बस ये नाम दे देंगे। यहाँ पे हमें पेलोड मिल जाएगा, और हम यहाँ से रिटर्न कर देंगे एक ऑब्जेक्ट, एक ऑब्जेक्ट जिसमें टाइप हो जाएगा। टाइप हम यहाँ पे लिख देंगे API slash make call, ये हो जाएगा। और पेलोड को हम एज इट इज़ यहाँ पे डाल देंगे। ये क्या एरर है यहाँ पे, यहाँ पे इक्वल टू नहीं लगा है, उसकी एरर है, ये लगा दिया। अब हम क्या कर सकते हैं, हमें बार बार ये मेक एपीआई कॉल भी यहाँ पे लिखना नहीं पड़ेगा। हम क्या करेंगे, हम सीधा सीधा यहाँ पे डिस्पैच कर सकते हैं मेक, अरे नहीं, डेटा, क्या नाम दिया था, फेच डेटा, फेच डेटा, इस फंक्शन को कॉल करेंगे और उसके अंदर बस केवल ये ऑब्जेक्ट पास कर देंगे हम। ये कर दिया, इसका काम ख़त्म। और फिर दूसरा डिस्पैच, उसके अंदर भी करेंगे फेच डेटा और उसके अंदर ये वाला ऑब्जेक्ट पास कर देंगे, तो हमारा कोड और भी छोटा हो जाएगा। ये देखो, ये बस इतना चीज़ हमें बता देना है, हमें फेच डेटा कॉल कर देना। अब एक बार एक बार आके यहाँ पे देख लेते हैं चल रहा है कि नहीं। तो ये एकदम सही से चल रहा है, डेटा भी लोड हो रहा है और हमारा जो कार्ट का रिड्यूसर है वो भी सारा एकदम सही से चल रहा है। और ये देखो आइटम्स भी ऐड हो रहे हैं, सही है, सब कुछ बढ़िया चल रहा है। ये देखो एकदम मस्त चल रहा है। तो हमने क्या किया, हमने एक एपीआई एक एपीआई custom middleware क्रिएट कर लिया, उसके साथ साथ एपीआई एक्शन क्रिएटर भी क्रिएट कर लिया। एक्शन क्रिएटर बहुत ही सिंपल है, ये बस केवल एक ऑब्जेक्ट को रिटर्न कर रहा है जिसमें टाइप है बाय डिफ़ॉल्ट एपीआई कॉल, ये हार्ड कोडेड है। जो पेलोड है वो नया नया पेलोड आएगा जो कि हम यहाँ पे पास करेंगे। ये ऑब्जेक्ट अगर हम पास करेंगे तो नया नया पेलोड आएगा और ये फंक्शन जो जिस भी ऑब्जेक्ट को रिटर्न कर रहा है वो ऑब्जेक्ट यहाँ पे आके रिप्लेस हो जाएगा। तो जैसे पहले था वैसे ही हो जाएगा, बस हमने थोड़ा सा एक एक लाइन ऑफ कोड जो बार बार हम लिख रहे थे उसको हमने रीयूज़ कर लिया। और फिर हम ये चार लाइन लिख के हम अपना फेच डेटा कर सकते हैं और बड़े ही आराम से हमारा पूरा जो स्टेट है वो भी अपडेट हो जाएगा और सब कुछ सही है, बढ़िया चल रहा है। अगर हम यहाँ पे आके देखें यहाँ पे Redux में, तो ये देखो मेक एपीआई कॉल, ठीक है, मेक एपीआई कॉल हुआ। उसके बाद ये देखो फेच प्रोडक्ट्स डेटा हुआ, फेच प्रोडक्ट्स ये हुआ, जिसके कारण वो प्रोडक्ट्स का लोडर हमें दिखा ट्रू फॉल्स। ये अगर हम डिफ में देखें तो ये लोडिंग स्टेट इसका ट्रू फॉल्स हो गया।
फिर उसके बाद मेक एपीआई कॉल हुआ, दूसरा मेक एपीआई कॉल हुआ, जिसमें अगर हम यहाँ पे एक्शन को देखेंगे तो ये कार्ट वाले पेज पे एपीआई कॉल गया है। अभी देखो हमें पेलोड पूरा क्लियरली दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पे पेलोड के अंदर जो सारी वैल्यूज़ हैं सारी वैल्यूज़ स्ट्रिंग हैं जो कि सीरियलाइजेबल हैं। अगर इसमें हम कोई फंक्शन पास कर देते तो ये पेलोड यहाँ पे दिखता ही नहीं, ये पूरा गायब हो जाता, तो वो सही नहीं था, है ना। यहाँ पे हम डिबगिंग अच्छे से कर सकते हैं। अब ये जो slash A P I slash make call है, ये हमारे स्टोर को नहीं चेंज करता है। अगर हम डिफ में जाके देखें तो स्टेट्स आर इक्वल, ये हमारे स्टोर को नहीं चेंज करता है, ये बस केवल यहाँ पे डिबगिंग के लिए है। यहाँ पे हम डिबगिंग के लिए दिखा रहे हैं इसको। अगर हमें इसको नहीं दिखाना है तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आके इस नेक्स्ट को हटा देंगे। यहाँ पे अगर ये वाली कंडीशन है तो इसमें नेक्स्ट को कॉल ही नहीं करेंगे तो हमारे रिड्यूसर तक पहुँचेगा ही नहीं। तो केवल वही चीज़ें आएंगी जो हमारे स्टेट को मॉडिफाई कर रहे हैं, स्टेट को हमारे जो चेंज कर रही हैं, वही सारी चीज़ें दिखेंगी। ये डिफ में वही सारी चीज़ें दिख रही हैं। लेकिन अगर हमें चाहिए कि हमें यहाँ पे दिखे, जो कि ठीक है, सही है, मतलब एपीआई कॉल मेक हुआ, यहाँ पे दिख रहा है, भले ही हमारा स्टेट चेंज नहीं हुआ। स्टेट क्यों नहीं चेंज होता है? क्योंकि इसके नाम से कोई रिड्यूसर नहीं है, मेक कॉल नाम से कोई रिड्यूसर नहीं है हमारे किसी भी प्रोडक्ट के अंदर, मतलब किसी भी रिड्यूसर के अंदर या किसी भी स्लाइस के अंदर मेक कॉल के नाम से कोई भी वो नहीं है, इसीलिए कोई चेंज नहीं हो रहा, वो हैंडल, वो स्टेट ही नहीं हैंडल हो पा रहा है, वो वाला केस ही नहीं हैंडल हो रहा है, इसीलिए। तो ये देखो state, states are equal, states are equal, और फिर उसके बाद जब डेटा आया, जब मतलब एपीआई कॉल हुआ तो ये हुआ, और ये भी जब भी एपीआई कॉल हुआ ये स्टेट ट्रू हो गया, और फिर उसके बाद जब डेटा आया तो एक्चुअल में पूरा पॉपुलेट हो गया, फिर कार्ट आइटम्स भी यहाँ पे पॉपुलेट हो गया। तो कुछ इस तरह से हम custom API middleware create करके, और ये भी तरीका काफ़ी अच्छा होता है, ये हम खुद का custom API middleware create करके हम Redux के अंदर डेटा फेच कर सकते हैं और अपना कोड काफ़ी क्लीन कर सकते हैं। जैसे कि हेडर वाला कोड था, ये काफ़ी क्लीन हो गया है, और इसको हमें हेडर के ये यूज़ इफेक्ट के अंदर अभी भी कॉल करना, अगर बाहर कॉल कर देंगे तो इनफाइनाइट रेंडर हो जाएगा, जो कि मैं अभी करूँ, करूँगा नहीं। बाहर अगर हम कॉल करेंगे तो हमारा कंपोनेंट री रेंडर होगा, जैसे हमारा डिस्पैच होगा, हमारा स्टेट अपडेट होगा तो हमारा कंपोनेंट री रेंडर होगा, जैसे री रेंडर होगा फिर से ये कॉल हो जाएगा, तो इनफाइनाइट कॉल हो जाएगा। इसीलिए हम इसको यूज़ यूज़ इफेक्ट के अंदर ही कॉल करना है डिस्पैच को। तो सही है। आ, मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये custom API middlewares create करना आ गया हो। अगर आपका कोई भी डाउट या कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।